नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हमारी जो टेस्ट सीरीज चल रही है उसके भाग 21 को आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। आज का जो वीडियो है काफ़ी हद तक जो स्टैटिक GK का पोर्शन होता है उस पर आधारित है। इसमें मैंने कुछ इंपॉर्टेंट लगभग 10 से 12 क्वेश्चन जो हैं इसमें से वे स्टैटिक GK पर आधारित हैं, जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो इस वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देखिएगा तथा इस वीडियो में हमने GK के भी प्रश्नों को सम्मिलित किया और GK के प्रश्नों के साथ साथ हमने जो है करंट अफेयर्स के भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और हमारी जो आज की टेस्ट सीरीज है 21वें नंबर की उसको सॉल्व कर लेते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, निम्न में से किस मंत्रालय के द्वारा जो है संतुष्ट पोर्टल लॉन्च किया गया? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो जो संतुष्ट पोर्टल है यह लॉन्च किया है हाल ही में हमारा जो मिनिस्ट्री ऑफ लेबर और एम्प्लॉयमेंट है, यानी कि श्रम और रोजगार मंत्रालय जो हमारा है, इसके द्वारा हाल ही में जो संतुष्ट पोर्टल है उसको लॉन्च किया गया है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में जो प्रतिष्ठित आयुर्वेद रत्न अवार्ड 2020 है उससे किसे सम्मानित किया गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो 2020 के लिए जो आयुर्वेद रत्न अवार्ड है यह दिया गया प्रताप चौहान को। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, प्रताप चौहान को 2020 के लिए जो प्रतिष्ठित आयुर्वेद रत्न अवार्ड है यह कहाँ पे दिया गया है? तो ब्रुसेल्स में। कहाँ पे? तो ब्रुसेल्स में दिया गया है यह अवार्ड किसको? तो प्रताप चौहान को। तो ऑप्शन जो इसका ए है बिल्कुल सही, आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में भारत का जो तेरहवां बंदरगाह है वह किस राज्य में बनाया जाएगा? यह यह एग्जाम में आपके प्रश्न जो है हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। तो भारत का जो तेरहवां बंदरगाह है यह बनाया जा रहा है महाराष्ट्र में तथा इस बंदरगाह का नाम है बधावन बंदरगाह। क्या नाम है? तो इस बंदरगाह का नाम है बधावन बंदरगाह तथा यह बनाया जा रहा है महाराष्ट्र में। इसी तरह से यह भारत का जो तेरहवां सबसे लेटेस्ट भी बंदरगाह हो गया है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री जिनका नाम था क्रिस्टीना कोच, इन्होंने कितने दिनों तक अंतरिक्ष में समय बिताए, मतलब कितने दिन ये अंतरिक्ष में रहकर वापस पृथ्वी पर सफलतापूर्वक लौट आई हैं? तो जो अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री हैं क्रिस्टीना कोच, इन्होंने टोटल 328 दिन अंतरिक्ष में बिताए हैं और ये सफलतापूर्वक हाल ही में जो है पृथ्वी पर वापस आ गई हैं। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा 328 दिन। इनका नाम है क्रिस्टीना कोच तथा ये अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री हैं। अमेरिका की स्पेस एजेंसी को क्या कहते हैं? तो नासा। क्या कहते हैं? अमेरिका की स्पेस एजेंसी को कहते हैं नासा। तथा भारत की स्पेस एजेंसी उसको हम क्या कहते हैं? इसरो कहते हैं। क्या कहते हैं? इसरो कहते हैं। इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में we think digital नामक जो प्रोग्राम है इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
तो हाल ही में जो we think digital नामक प्रोग्राम है यह किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो यह जो प्रोग्राम है यह शुरू किया गया है फेसबुक के द्वारा। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा फेसबुक के द्वारा जो है हाल ही में we think digital नामक जो प्रोग्राम है यह शुरू किया गया है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा फेसबुक। फेसबुक के मालिक कौन है? मार्क जकरबर्ग। कौन है? तो मार्क जकरबर्ग जो हैं फेसबुक के मालिक हैं। तथा ट्विटर के सीईओ कौन है? जैक डॉर्सी। कौन है? तो जैक डॉर्सी जो हैं ये ट्विटर के सीईओ हैं, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। तथा माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है? तो माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं सत्या नडेला। कौन है? सत्या नडेला हैं माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर किस प्रसिद्ध राजनेता के नाम पर रखा गया है? तो जो प्रवासी भारतीय केंद्र था इसका नाम बदल के किसके नाम पर रखा गया है? तो सुषमा स्वराज, हमारे पूर्व विदेश मंत्री रह चुके हैं तथा इनकी इनकी मृत्यु भी हो चुकी है। तो सुषमा स्वराज के नाम पर जो है प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम रखा गया है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सुषमा स्वराज। तथा अरुण जेटली के नाम पर भी एक संस्थान का नाम रखा गया है, किसका? तो national institute of financial management जो था, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में एनआईएफएम कहते हैं, national institute of financial management, ये आपको मिलेगा फरीदाबाद में, फरीदाबाद है हरियाणा में। तथा इसी का नाम जो है बदल कर कल किसके नाम पर रखा गया है? तो अरुण जेटली के नाम पर रखा गया है। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। तथा प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम सुषमा स्वराज के नाम पर रखा गया है। ये दोनों जो राजनेता हैं इन दोनों लोगों की मृत्यु हो चुकी है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस राज्य के चक हाओ चावल, जिसको हम ब्लैक राइस के नाम से भी जानते हैं, तो आपको बताना है कि किस राज्य का ये चक हाओ चावल है जिसको हाल ही में भौगोलिक संकेतक टैग यानी कि जीआई टैग दिया गया है। तो हाल ही में चक हाओ चावल को जीआई टैग दिया गया है, यह कहाँ का है? तो मणिपुर का यह चावल है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा मणिपुर। तो आप इसे याद रखिएगा, मणिपुर का यह चावल है चक हाओ चावल, जिसको हाल ही में क्या दिया गया है? जीआई टैग दिया गया है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तथा जो मणिपुर राज्य, इसमें भारत का पहला जो प्लांट क्लिनिक है यह भी खोला गया। भारत का पहला जो प्लांट क्लिनिक है यह मणिपुर में ही खोला गया है, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। तथा यहाँ पे एक इनिशिएटिव, एक पहल चलाई गई जिसका नाम है खुडोल पहल। ये आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछी जाएगी। तो खुडोल जो पहल थी यह मणिपुर सरकार के द्वारा चलाई गई थी। मतलब कोरोना वायरस की जो महामारी फैली है, इस कोरोना वायरस की महामारी के दौरान जो ज़रूरतमंद थे उनको जो है आवश्यक वस्तुएँ पहुँचाने के लिए यह जो इनिशिएटिव है स्टार्ट किया गया था। इस इनिशिएटिव की जो सराहना है वह यूनाइटेड नेशन ने की, तो इस कारण से यह न्यूज़ में चल रहा था, चला आ रहा है, तो इसी कारण से तो यह जो प्रश्न है यह आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। खुडोल इनिशिएटिव किस राज्य का इनिशिएटिव है जिसको यूनाइटेड नेशन ने सराहा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मणिपुर के द्वारा यह इनिशिएटिव चलाया गया था, खुडोल इनिशिएटिव। इसके साथ जो खुडोल मतलब खोंगजोम डे है, आप ध्यान दीजिएगा, मणिपुर राज्य के द्वारा खोंग खोंग जाम दिवस मनाया जाता है कब? तो जो मणिपुर राज्य है इसके द्वारा खोंग जाम दिवस मनाया जाता है तेईस अप्रैल के दिन, इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। इसके साथ ही यहाँ के एक व्यक्ति हैं थांग जाम धवाली सिंह, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। यहाँ के एक व्यक्ति हैं थांग जाम धवाली सिंह, ये न्यूज़ में क्यों चल रहे हैं? तो इनको जो जापान की गवर्नमेंट है इन्होंने ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन का खिताब दिया है, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन का जो खिताब है जापान की गवर्नमेंट के द्वारा वह दिया गया है थांग जाम धबाली सिंह को, तथा ये कहाँ के हैं? तो ये हैं मणिपुर के, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, नाओमी ओसाका का संबंध किस खेल से है? तो नाओमी ओसाका का संबंध है टेनिस से, तथा इन्होंने हाल ही में यूएस ओपन 2020 का महिला एकल का खिताब भी जीत लिया है, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। यूएस ओपन 2020 महिला एकल का जो खिताब है इन्होंने जीत लिया है। इनका नाम है नाओमी ओसाकावा, ओसाका सॉरी, और ये टेनिस खेलती हैं तथा ये किस देश की हैं? तो जापान की ये रहने वाली हैं, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो रविंद्रनाथ टैगोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। कब दिया गया था? डेट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो डेट थी 1913 की। 1913 में रविंद्रनाथ टैगोर को जो है क्या दिया गया था? तो साहित्य में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। वहीं चंद्रशेखर वेंकट रमन को किस क्षेत्र में दिया गया था? तो भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में जो है इनको दिया गया था। किस वर्ष? तो 1930 में आपको पता होगा जो है रमन प्रभाव की खोज जो है इन्हीं के द्वारा की गई थी, इसी कारण से इनको भौतिकी में जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तथा कैलाश सत्यार्थी को कब दिया गया था? तो 2014 में इनको शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। किसके साथ? तो मलाला यूसुफजई के साथ। इसके बाद वी एस नायपाल को कब दिया गया था नोबेल पुरस्कार? तो दिया गया था नायपाल जी को 2001 में। किस क्षेत्र में? तो साहित्य के क्षेत्र में। तो चारों भारतीय हैं, इन चारों लोगों को दिया गया है नोबेल पुरस्कार। पहले हो गए रविंद्रनाथ टैगोर, ये पहले भारतीय थे जिनको साहित्य में नोबेल पुरस्कार दिया गया था 1913 में। उसके बाद चंद्रशेखर वेंकटरमन को भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में दिया गया था 1930 में। कैलाश सत्यार्थी को 2014 में दिया गया था शांति का नोबेल पुरस्कार किसके साथ? तो मलाला यूसुफजई के साथ। और वी एस ना, वी एस नायपाल को साहित्य में दिया गया था नोबेल पुरस्कार 2001 में। अगला प्रश्न हमारा है, पंडित मदन मोहन मालवीय को मरणोपरांत और अटल बिहारी वाजपेयी को किस वर्ष भारत रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो पंडित मदन मोहन मालवीय को मरणोपरांत और अटल बिहारी वाजपेयी जी को कब भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था? तो 2015 इसका राइट आंसर हो जाएगा। 2015 में मदन मोहन मालवीय जी को और अटल बिहारी वाजपेयी इन दोनों लोग को जो है दिया गया था भारत रत्न पुरस्कार। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, झुका हुआ जो झंडा होता है यह किसका प्रतीक होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
तो झुका हुआ जो झंडा होता है यह किसका प्रतीक होता है? तो राष्ट्रीय शोक का प्रतीक होता है झुका हुआ झंडा। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, जो झुका हुआ झंडा होता है यह राष्ट्रीय शोक का प्रतीक होता है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा राष्ट्रीय शोक का प्रतीक। अगला प्रश्न हमारा है the God of small thing और the ministry of utmost happiness, ये काफ़ी फेमस बुक है। तो आपको बताना है कि ये दो, दोनों जो प्रसिद्ध पुस्तकें हैं ये किसकी प्रसिद्ध पुस्तकें हैं। तो ये दोनों फेमस बुक हैं किसकी? तो अरुंधति रॉय की। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा the God of small things और the ministry of utmost happiness, ये दोनों प्रसिद्ध पुस्तकें हैं अरुंधति राय की। तथा नेल्सन मंडेला की एक प्रसिद्ध पुस्तक है और लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, यह कई बार एग्जाम पूछी गई है। A long walk to freedom जो फेमस बुक है यह किसकी है? तो यह है नेल्सन मंडेला की। एम एस स्वामीनाथन क्यों फेमस है? तो भारत में हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं एम एस स्वामीनाथन। इनकी एक प्रसिद्ध पुस्तक है क्या? तो एम एस स्वामीनाथन की प्रसिद्ध पुस्तक का नाम है to a hunger free world. क्या है? To a hunger free world M S Swaminathan की प्रसिद्ध पुस्तक है। तथा लाल कृष्ण आडवाणी की प्रसिद्ध पुस्तक का क्या नाम है? My country my life. क्या नाम है? My country my life जो है इनकी फेमस बुक है लाल कृष्ण आडवाणी की। तो चारों लोगों की फेमस पुस्तकें आपके दिमाग में होनी चाहिए। सबसे पहले मैंने आपको बताया the God of small things और the ministry of utmost happiness, ये फेमस बुक है अरुंधति राय की। और नेल्सन नेल्सन मंडेला की फेमस पुस्तक का नाम है a long walk to और लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। और लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम जो है यह नेल्सन मंडेला की पुस्तक है। और एम एस स्वामीनाथन की पुस्तक का नाम है to a hunger free world. और लाल कृष्ण आडवाणी की पुस्तक का नाम है my country my life. तो इन्हें भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से किसे उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है कानपुर को, और पूरे भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है अहमदाबाद को। तो दोनों आपको याद रखना है। अगर पूरे भारत का मैनचेस्टर पूछे तो आपका आंसर हो जाएगा अहमदाबाद, और केवल उत्तर भारत का मैनचेस्टर पूछे तो आपका आंसर हो जाएगा कानपुर। और गोल्डन सिटी को किस नाम से हम जानते हैं? अरे सॉरी, अमृतसर को हम गोल्डन सिटी के नाम से जानते हैं। मैंने आंसर बता दिया आपको। तो अमृतसर को जो है गोल्डन सिटी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, कैथी पैसिफिक एयरवेज आपको बताना है यह किस देश की विमान सेवा कंपनी है? तो कैथी पैसिफिक एयरवेज किस देश की विमान सेवा कंपनी है? तो हांगकांग की। तो राइट आंसर आपको जो हो, आपका हो जाएगा हांगकांग। अगला प्रश्न हमारा है, मोसाद किस देश की जो है गुप्तचर एजेंसी है? आपको बताना है कि जो मोसाद है यह किस देश की गुप्तचर एजेंसी को कहते हैं।
तो मोसाद इजराइल की गुप्तचर एजेंसी है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा इजराइल की। और भारत की कौन कौन सी गुप्तचर एजेंसी हैं? तो रॉ हो गई और आईबी हो गई, ये दोनों गुप्तचर एजेंसी हैं भारत की। अमेरिका की कौन है? तो सीआईए हो गई और एफबीआई हो गई, तो आपको पता होना चाहिए। और यूके की कौन है? तो एमआई जो है यूके की गुप्तचर एजेंसी को कहते हैं। अगला प्रश्न हमारा है बुंडेस्टैग, यहाँ पे ऐसे लिखा जाएगा बुंडेस्टैग, तो आपको बताना है कि किस देश की संसद को हम बुंडेस्टैग के नाम से जानते हैं। तो जर्मनी की संसद को हम बुंडेस्टैग के नाम से जानते हैं। ब्रिटेन की संसद को हम संसद कहते हैं। ड्यूमा किस देश की संसद है? तो जो ड्यूमा है या ड्यूमा किस देश की संसद है? तो रूस की संसद को हम ड्यूमा के नाम से जानते हैं। और मजलिस किस देश की संसद है? तो ईरान की संसद को हम मजलिस के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न हमारा है उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया की कौन सी, मतलब उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को कौन सी अंतर्राष्ट्रीय सीमा अलग करती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को अलग करने वाली अंतर्राष्ट्रीय सीमा को हम कहते हैं अड़तीसवीं समानांतर रेखा, यानी ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। अड़तीसवीं जो समानांतर रेखा है यह उत्तर कोरिया को दक्षिण कोरिया से अलग करती है। वही मैगिनाट रेखा जो किसको अलग करती है? तो जो मैगिनाट रेखा यह जर्मनी को फ्रांस से अलग करती है। किसको? तो जर्मनी को फ्रांस से अलग करती है मैगिनाट रेखा। वही उनता उनचासवीं समानांतर रेखा किसको अलग करती है? तो उनचासवीं जो समानांतर रेखा है यह अमेरिका और कनाडा को अलग करती है। तो तीनों आपको पता होना चाहिए। जो मैगिनाट है यह जर्मनी को फ्रांस से अलग करती है, जो उनचासवीं समानांतर रेखा यह अमेरिका को कनाडा से अलग करती है, और जो अड़तीसवीं समानांतर रेखा है यह उत्तर कोरिया को दक्षिण कोरिया से अलग करती है। अगला प्रश्न हमारा है रॉयटर्स किस देश की समाचार एजेंसी है? तो रॉयटर्स किस देश की समाचार एजेंसी है? तो ब्रिटेन की जो समाचार एजेंसी है उसको हम रॉयटर्स कहते हैं। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, रॉयटर्स जो है यह समाचार एजेंसी कहाँ मिलेगी आपको? तो मिलेगी ब्रिटेन में। तथा चीन की समाचार एजेंसी दो न्यूज में चल रही, पहली तो हो गई सिन्हुआ, सिन्हुआ हो गई और दूसरी हो गई आपकी ग्लोबल टाइम्स। ये दोनों काफ़ी न्यूज में चल रहे हैं, तो आपको याद रखना है ग्लोबल टाइम्स और जो सिन्हुआ है ये दोनों समाचार एजेंसी कहाँ की हैं? तो चीन की हैं। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है सुपर मॉम के नाम से निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध है? तो सुपर मॉम के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो मैरी कॉम को हम कहते हैं सुपर मॉम, और पीटी उषा को कहते हैं हम उड़न परी। क्या कहते हैं? पीटी उषा को कहा जाता है उड़न परी और सुपर मॉम कहा जाता है मैरी कॉम को। अगला प्रश्न हमारा है federation of international de basketball का आपको बताना है हेडक्वार्टर, यह जो है आपको बताना है कि बास्केटबॉल की जो उच्च गवर्निंग संस्था होती है, जिसको हम फीबा के नाम से जानते हैं, इसका मुख्यालय आपको बताना है फीबा का मुख्यालय किस जगह पे है। तो आपको फीबा का मुख्यालय कहाँ मिलेगा? तो फीबा का आपको मुख्यालय मिलेगा मीस शहर में। मीस शहर है स्विट्जरलैंड में, तो राइट आंसर आपको हो जाएगा मीस में जो है आपको फीबा यानी कि federation of international basketball association या बास्केटबॉल की सबसे गवर, उच्च गवर्निंग संस्था है फीबा। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा कहाँ पे? तो मीस शहर है स्विट्जरलैंड में, यहीं पे। वहीं कुआलालंपुर में किसका हेडक्वार्टर है? तो आपको मिलेगा बैडमिंटन की जो उच्च संस्था होती है इंटरनेशनल बैडमिंटन फेडरेशन। आप याद देखिएगा बी डब्ल्यू एफ जो है, आपको याद रखना है, बी डब्ल्यू एफ जो है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन जो है, इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा मलेशिया के कुआलालंपुर में। और लुसाने में किसका हेडक्वार्टर है? तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए। तो लुसाने में आपको हेडक्वार्टर किसका मिलेगा? तो लॉन टेनिस, सॉरी लुसाने में किसका हेडक्वार्टर है, थोड़ा सा मुझे कन्फ्यूजन है, आपको अगर पता होगा तो आप बताइएगा कि जो लुसाने शहर है, लुसाने शहर है स्विट्जरलैंड का, इस यहाँ पे किसका हेडक्वार्टर है। वहीं अगर हम लंदन की बात करें तो लंदन में किसका हेडक्वार्टर है? तो लंदन में आपको हेडक्वार्टर मिलेगा लॉन टेनिस का। लॉन टेनिस जो संस्था इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन जिसको हम कहते हैं I T F, इसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं। तो I T F जो है, I T F में आपको I T F का यानी कि इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा लंदन शहर में। तो आपको तीनों मैंने आपको बताया, मिस शहर स्विट्जरलैंड में आपको मिलेगा फीबा का हेडक्वार्टर, कुआलालंपुर मलेशिया में आपको मिलेगा बैडमिंटन की जो उच्च गवर्निंग संस्था B W F, B W F को हम कहते हैं क्या, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा कुआलालंपुर में। लंदन में आपको हेडक्वार्टर मिलेगा इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन का। बस आपको बताना है कि लुसाने जो शहर है स्विट्जरलैंड का, यहाँ पे किसका हेडक्वार्टर है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, भारतीय विज्ञान संस्थान किस जगह स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो यहाँ पे आई I S C की बात हो रही है, तो आई I S C कहाँ पे है? तो यह आपको बेंगलुरु में मिलेगा, तो राइट आंसर आपको हो जाएगा बेंगलुरु। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस वंश ने द्रविड़ वास्तुकला के विकास में पर्याप्त योगदान दिया है? तो इसमें से किसके द्वारा जो है पर्याप्त योगदान दिया गया है? तो जो तीनों हैं, होयसल हो गया, चोल हो गया और चालुक्य, इन तीनों ने जो है द्रविड़ वास्तुकला के विकास में पर्याप्त अपना योगदान दिया है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न हमारा है, महाराणा प्रताप के घोड़े का क्या नाम था? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो महाराणा प्रताप के घोड़े का क्या नाम था? तो चेतक, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है, चेतक। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, जो विश्व क्षय रोग दिवस है यह कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष जो विश्व क्षय रोग दिवस है मनाया जाता है चौबीस मार्च के दिन। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा चौबीस मार्च। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, जो पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच था यह किन दो देशों की टीमों के मध्य खेला गया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
तो जो पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच था यह ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के मध्य खेला गया था। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के मध्य। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, पक्षियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो पक्षियों के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? ऑर्निथोलॉजी, यानी कि पक्षी विज्ञान, यानी ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, ऑर्निथोलॉजी। अगला प्रश्न हमारा है, संयुक्त अरब अमीरात की मुद्रा कौन सी है? तो संयुक्त अरब अमीरात की मुद्रा को हम कहते हैं दिरहम। नगुल्ट्रम है भूटान की करेंसी, भूटान की मुद्रा को हम कहते हैं नगुल्ट्रम। तोमान नई सबसे लेटेस्ट की करेंसी है ईरान की, तो इसे भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा, जो टाइटेनिक जहाज़ था इसका संबंध निम्नलिखित में से किस देश से है? तो जो टाइटेनिक जहाज़ था यह बनाया गया था आयरलैंड में। तो यहाँ पे जो चारों ऑप्शंस हैं, यहाँ पे चारों ऑप्शंस गलत हैं। तो आयरलैंड का एक शहर था बेलफास्ट। कहाँ? आयरलैंड में एक शहर है बेलफास्ट, यहीं पे जो है टाइटेनिक जहाज़ का निर्माण किया गया था। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट से निकलती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो वेस्टर्न घाट से इसमें से कौन सी नदी निकलती है? तो जो कावेरी नदी है इसको हाँ, यह उत्तर मतलब जो वेस्टर्न घाट हमारा जो पश्चिमी घाट है यहाँ से निकलती है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, जो कावेरी नदी है यह पश्चिमी घाट से निकलती है। आज का लास्ट प्रश्न हमारा है, आरबीआई का जो नेशनलाइजेशन है, जो राष्ट्रीयकरण है, यह कब किया गया था? तो डेट थी एक जनवरी की, वर्ष था उन्नीस सौ उनचास उनचास का। तो एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को जो है आरबीआई का नेशनलाइजेशन किया गया था। आरबीआई हमारे देश का केंद्रीय बैंक है, इसके वर्तमान में गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। कौन है? तो शक्तिकांत दास जो है वर्तमान में इसके गवर्नर हैं। तो यहाँ पे हमने जो हमारी इक्कीसवें नंबर की टेस्ट सीरीज थी उसको हमने पूरे विस्तार में कवर कर लिया है। जल्दी मिलेंगे हम अगली टेस्ट सीरीज में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.